क्या बात है दोस्तों 100 डेज ऑफ कोड में आप लोग वापस आ चुके हैं और आज मैं आप लोग को बताऊंगा फंक्शन आर्ग्यूमेंट्स के बारे में कि यार आर्ग्यूमेंट्स कैसे पास किए जा सकते हैं फंक्शन को। हमने बोला था फंक्शन कोड सेपरेट करने में यूज होता है, लेकिन बहुत सारे ऐसे तरीके हैं जिससे कि हम फंक्शन को आर्ग्यूमेंट पास कर सकते हैं। हम एज अ टपल पास कर सकते हैं कुछ आर्ग्यूमेंट्स फंक्शन को और एज अ डिक्शनरी भी पास कर सकते हैं। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में, देखते हैं डिफॉल्ट आर्ग्यूमेंट्स कैसे पास किए जाते हैं। बहुत सारे आर्ग्यूमेंट्स जो कि आप बल्क में पास करना चाहते हैं वो कैसे पास किए जाते हैं। Let's get started. तो ये तो हम सभी लोग जानते हैं कि फंक्शन को कोड सेपरेट करने के लिए इस्तेमाल करते हैं और हम उसको कितनी भी बार रिपीट कर सकते हैं। आज यहाँ पर मैं सबसे पहले क्या करूँगा, एक फंक्शन बनाऊँगा और मैं उसको एवरेज का नाम दूंगा और मैं यहाँ पर क्या करूँगा कि प्रिंट करूँगा और मैं यहाँ पर लिखूँगा प्रिंट दी एवरेज इज़, और यहाँ पर मैं क्या करूँगा, लिख दूँगा A plus B by two. ठीक है, अब एक बात का आप लोग को ध्यान रखना है कि कुछ भी आप अगर इस तरह से कैलकुलेशन कर रहे हो तो आप लोग को पता होना चाहिए कि आप लोग किसको, किस कैलकुलेशन को पहले करवाना चाहते हो। जैसे इस केस में मैं अगर आप लोग को दिखाऊं तो A plus B by two में से मैं ए प्लस बी को पहले करवाना चाहता हूं और उसके बाद मैं करवाना चाहूँगा इसको डिवाइडेड बाई टू। ठीक है, तो मैं इसको रन करूँगा अगर प्रोग्राम को, तो आप लोग यहाँ पर देखना कि आ, कुछ नहीं हुआ। ठीक है, कुछ क्यों नहीं हुआ, कुछ इसलिए नहीं हुआ क्योंकि मैंने एवरेज जो है आ, दो नंबर्स नहीं दिए जिनका एवरेज निकालना है, और ऑब्वियसली मैं यहाँ पर ए कॉमा बी करूँगा और अब मैं रन करूँगा। जैसे ही आप लोग देखो कि दी एवरेज इज़ 5.0 यहाँ पर प्रिंट होकर आ गया है। ठीक है, तो ये तो एक सिंपल सा फंक्शन है। There are four types of arguments that we can provide in a function: default arguments, keyword arguments, variable length arguments और रिक्वायर्ड आर्ग्यूमेंट्स। अब इस केस में ए और बी रिक्वायर्ड आर्ग्यूमेंट्स हैं। ठीक है, अब डिफॉल्ट आर्ग्यूमेंट्स की बात करते हैं। सबसे पहले मैं ए की वैल्यू को 9 और बी की वैल्यू को मान लो 1 बाय डिफॉल्ट दे सकता था। इस केस में अगर मैं एवरेज को रन करूंगा, सिर्फ एवरेज को ऐसे ही रन करूंगा तो ये चल जाएगा और ये ए की वैल्यू को 9 और बी की वैल्यू को 1 एज्यूम करके मुझे 5 दे देगा। ठीक है, लेकिन अगर मैं यहाँ पर ए की वैल्यू को 1 और बी की वैल्यू को 5 दे दूं तो ये 9 और 1 को इग्नोर करेगा और ये 1 और 5 को ए एंड बी की वैल्यू रेस्पेक्टिवली ले लेगा, इसलिए मेरा आंसर 3 यहाँ पर आएगा, जैसे कि आप देख सकते हो। ठीक है, तो ये हो गए हमारे default arguments. We can provide a default value while creating a function. This way the function assumes a default value even if a value is not provided in the function call for that argument. अब यहाँ पर देखो, मान लो मैं a की वैल्यू देना चाहता हूँ और b की वैल्यू मैं डिफॉल्ट रखना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, मान लो फोर देता हूँ मैं या फिर फाइव देता हूँ, ठीक है, और मैं इसको रन करता हूँ तो आप लोग देखो मैंने ए की वैल्यू फाइव दे दी, बी की वैल्यू मैंने नहीं दी है, तो बी की वैल्यू वन हो जाएगी और five plus one by two, six by two यानी कि थ्री मेरा प्रिंट हो जाएगा। अगर मैं सिर्फ बी की वैल्यू देना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पर कुछ ऐसे लिख दूंगा, b is equal to nine मान लो मैं लिखता हूँ, और ए की वैल्यू तो नाइन है ही, बी की वैल्यू नाइन हो जाएगी और नाइन पॉइंट ज़ीरो आ जाएगा। तो मैं कोई भी एक वैल्यू दे सकता हूँ इस तरह से, और दूसरी वैल्यू जो है वो बाय डिफ़ॉल्ट जो डिफ़ॉल्ट आर्ग्यूमेंट्स है वहाँ से ले ली जाएगी, ठीक है। तो ये डिफ़ॉल्ट आर्ग्यूमेंट्स होते हैं। अब यहाँ पर मैंने एक एग्जांपल दिया हुआ है कि भाई नेम नाम का एक फंक्शन बना हुआ है, फर्स्ट नेम देना है, मिडिल नेम देना है, लास्ट नेम देना है, और उसके बाद आप अगर सिर्फ फर्स्ट नेम देते हो तो आपका मिडिल नेम और लास्ट नेम जो है वो डिफ़ॉल्ट आर्ग्यूमेंट से आ जाएगा। अगर आप लोग तीनों देते हो तो ऑब्वियसली आपका फर्स्ट नेम, मिडिल नेम और लास्ट नेम जुड़कर आपको देखने को मिलेगा। और मैं इस एग्जाम्पल को ज़रा रन करना चाहूँगा और यहाँ पर देखो कि प्रिंट हम जब कर रहे हैं यहाँ पर हेलो एमी जॉन वाटसन लिख कर आ रहा है। अगर मैं यहाँ पर एमी अग्रवाल करता हूँ, ठीक है, तो एमी अग्रवाल वाटसन प्रिंट होकर आ जाएगा, आप देख सकते हो एमी अग्रवाल वाटसन। अगर मैं एमी अग्रवाल जैन नाम से प्रिंट करता हूँ इसको तो देखो एमी अग्रवाल जैन आ जाएगा। तो हम लोगों ने देखा कि यहाँ पर एमी अग्रवाल जैन आ गया, बहुत बढ़िया, ठीक है। अब हम लोग क्या करेंगे, मैं ज़रा इस एग्जाम्पल को हटा देता हूँ कि ऑलरेडी ये यहाँ पर Repl में दिया हुआ है, आप लोग कॉपी पेस्ट कर सकते हो। अब कीवर्ड आर्ग्यूमेंट्स की बात करते हैं। कीवर्ड आर्ग्यूमेंट्स बहुत ही सिंपल से आर्ग्यूमेंट्स हैं जिनको आप लोग इस तरह से देते हो। आप क्या कर सकते हो, ऑर्डर चेंज कर सकते हो आर्ग्यूमेंट्स का। जैसे इस केस में अगर मैं मान लो बी की वैल्यू पहले देना चाहता हूँ तो मैं b is equal to nine और a is equal to let us say twenty one दे सकता हूँ, और ए की वैल्यू अब ट्वेंटी वन आ जाएगी, बी की वैल्यू नाइन आ जाएगी, तो मुझे उस ऑर्डर में देने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो ये यूज़ होता है इनका। We can provide arguments with key is equal to value. This way the interpreter recognizes the arguments by the parameter name, hence the order in which the arguments are passed does not matter. अगर आप चाहते हो कि ऑर्डर मैटर ना करे, अभी अगर आप लोग बाय डिफॉल्ट देते हो आर्ग्यूमेंट्स तो आपको पहले ए फिर बी देना पड़ेगा, लेकिन अगर आप लोग कुछ इस तरह का सिंटेक्स यूज़ करते हो तो आप लोगों को ऑर्डर की परवाह नहीं करनी है, ठीक है। सो यहाँ पर ये चीज़ भी क्लियर हो चुकी है। अब देखो रिक्वायर्ड आर्ग्यूमेंट्स क्या होते हैं। रिक्वायर्ड आर्ग्यूमेंट्स वो आर्ग्यूमेंट्स हैं जो कि आपको देने ही देने हैं भाई साहब, ठीक है। अब अगर मैं यहाँ पर a is equal to nine ना लिखूँ तो ए रिक्वायर्ड आर्ग्यूमेंट बन जाएगा, आपको ए की वैल्यू देनी ही देनी है, आप बच नहीं सकते उस चीज़ से, ठीक है। तो ए की वैल्यू कम से कम आपको देनी है, बी की दो या ना दो, अगर दे दोगे तो वो वैल्यू ले ली जाएगी, नहीं दोगे तो ये बी की जो वन डिफॉल्ट वैल्यू है वो ले ली जाएगी। सिंपल सी चीज़ है। In case we don't pass the arguments with the key is equal to value syntax, it is necessary to pass the arguments in the correct position order and the number of arguments passed should match with actual function definition. ये बहुत इंपॉर्टेंट है।
कि यार अगर यहाँ पर ए की वैल्यू, बी की वैल्यू और सी की वैल्यू ली जा रही है, मान लो तीन वैल्यूज़ ली जा रही हैं, सी भी लिया जा रहा है, तो मैं ए, बी और C is equal to one लिखता हूँ, तो सी ऑप्शनल है, ए और बी लेकिन आपको देने हैं। तो आप अगर ए और बी दे रहे हो बिना की इज इक्वल टू वैल्यू वाले सिंटेक्स से, तो आपको ऐसे देना पड़ेगा। मान लो फाइव कॉमा सिक्स कर दिया तो ए की वैल्यू पाँच हो गई, बी की वैल्यू सिक्स हो गई, और यहाँ पर मैं एक्चुअली इस फंक्शन को कमेंट आउट करूँगा क्योंकि अभी यहाँ पर तीन मुझे वैल्यूज़ देनी है। तो देखो एवरेज सिक्स पॉइंट ज़ीरो आ गया, ए की वैल्यू पाँच, बी की वैल्यू छः और सी की डिफ़ॉल्ट वैल्यू ले ली गई, ठीक है। तो ये इस तरह से जो है आप लोग आ, कर सकते हो। अब आप लोग यहाँ पर जो है इसको रन करना, ठीक है, इसको रन करना आप और मुझे बताना कि आप लोग सक्सेसफुली कर पाए कि नहीं कर पाए, समझ पाए चीज़ों को कि नहीं समझ पाए, ठीक है। अब ये वेरिएबल लेंथ आर्ग्यूमेंट के बारे में देखते हैं। तो देखो क्या होता है कि वेरिएबल लेंथ आर्ग्यूमेंट आप कुछ इस तरह से दे सकते हो कि आपने क्या किया कि जैसे मान लो मेरे पास एवरेज निकालना है मुझे बहुत सारे नंबर्स का। अब देखो यार मैं तीन नंबर्स का भी एवरेज निकाल सकता हूँ, मैं चार नंबर्स का भी एवरेज निकाल सकता हूँ, मैं दस नंबर्स का भी एवरेज निकाल सकता हूँ। तो मैं यहाँ क्या करूँगा कि मैं कुछ इस तरह से करके इसको नंबर्स कर दूंगा, ठीक है। मैं सबसे पहले क्या करता हूँ, इसको कमेंट आउट करता हूँ, ठीक है, और मैं दोबारा से आप लोग को लिख के दिखाता हूँ। इसको भी मैं कमेंट आउट करता हूँ और मैं दोबारा से आपको ये फंक्शन लिख कर दिखाता हूँ। तो मैं यहाँ पर लिखूंगा डेफ एवरेज और यहाँ पर मैं लिखूंगा स्टार नंबर्स, ठीक है। अब नंबर्स मेरा एक आइटरेबल हो गया और मैं लिखूंगा फॉर आई इन नंबर्स और मैं यहाँ पर लिखूंगा sum is equal to sum plus i, ठीक है। और मैं फाइनली क्या करूँगा कि मैं लिखूंगा प्रिंट एवरेज इज और यहाँ पर लिख दूंगा कुछ इस तरह से कि average is sum divided by length of numbers, ठीक है। और मैं सम को ज़ीरो से इनिशियलाइज कर दूंगा कुछ इस तरह से। एंड फाइनली आप लोग देखो अगर मैं एवरेज फाइव सिक्स करूंगा तो ये मुझे फाइव पॉइंट फाइव दे रहा है। तो हुआ क्या कि इसने नंबर्स को एज अ टपल ले लिया, ठीक है। अगर मैं यहाँ पर आप लोग को प्रिंट करके दिखाऊं टाइप ऑफ नंबर्स तो ये मुझे टपल देखने को मिलेगा। तो ये एज अ टपल ले लेगा, आप देखो क्लास टपल यहाँ पर आ रहा है, तो ये टपल ले लेगा इसको। तो आई होप कि आप लोगों को समझ में आ रहा है कि ये किस तरह से काम कर रहा है बिहाइंड द सीन्स. हो क्या रहा है कि यहाँ पर मुझे नंबर्स की एक पूरी टपल मिल रही है, यानी कि लिस्ट काइंड ऑफ मिल रही है मुझे नंबर्स की। हम लोग आगे देखेंगे टपल लिस्ट में क्या डिफरेंस है और किस तरह से हम लोग जो है उसको यूज़ कर सकते हैं। लेकिन अभी के लिए आप लोग ये समझ लो कि इस पर हमने फॉर लूप लगा दिया, लूपिंग कर ली और इसके सारे नंबर्स जो है हमने जोड़ लिए और डिवाइड कर दिया जितने भी नंबर्स थे उनसे। ये करने से हमें क्या फ़ायदा मिला कि हम एवरेज निकाल पा रहे हैं। अब मैं पाँच छः का निकालूँ या पाँच छः सात का निकालूँ या पंद्रह नंबर्स का निकालूँ या पच्चीस नंबर्स का निकालूँ, कोई दिक्कत नहीं आएगी। अब देखो सिक्स आ गया, अगर मैं यहाँ पर वन भी कर दूंगा तो देखो ये एवरेज जो है चेंज हो जाएगा। इन सब का सम डिवाइडेड बाय जो भी इनकी लेंथ है, जैसे कि इस केस में चार है तो चार से डिवाइड होकर ये मिल जाएगा, ठीक है।
तो आई होप कि आप लोग को ये चीज़ समझ में आ गई। अब मान लो कि मैं एज अ डिक्शनरी लेना चाहता हूँ अपने Arguments, ठीक है, तो मैं क्या कर सकता हूँ, इस तरह का सिंटेक्स यूज़ कर सकता हूँ। मैं ज़रा आप लोग को इसको कॉपी करके यहाँ पर दिखाता हूँ और ये मैं एवरेज कमेंट आउट कर रहा हूँ। तो देखो नेम नाम का एक फंक्शन है जो कि क्या कर रहा है कि स्टार स्टार नेम मैं यहाँ पर अगर लिखूंगा तो मैं जो भी key is equal to value pair दूंगा वो मुझे एज अ डिक्शनरी मिल जाएगी। इस एग्जाम्पल पर मैं वापस आऊँगा जब मैं आप लोग को डिक्शनरी पढ़ाऊँगा। अभी के लिए अगर आप लोग को ये समझ में नहीं भी आता है तो दैट्स फाइन, ठीक है। तो देखो यहाँ पर हेलो लिख कर आया और इसके बाद यहाँ पर नेम का जो फर्स्ट नेम है, फिर मिडिल नेम है, लास्ट नेम है, वो कुछ इस तरह से आप लोग को मिल गया। तो आप लोग यहाँ पर क्या कर रहे हो कि नेम को एज अ डिक्शनरी ले रहे हो, ठीक है। तो मैं अगर यहाँ पर प्रिंट टाइप ऑफ नेम करूँ तो डिक्शनरी प्रिंट होकर आ जाएगी। तो मैं ज़रा यहाँ पर इंडेंट कर देता हूँ ठीक से। इनफैक्ट मैंने इंडेंट थोड़ा ज़्यादा कर दिया, बट दैट्स फाइन, ठीक है। तो आप लोग देखो यहाँ पर ये क्या हो रहा है, इंडेंटेशन एरर क्यों आ रहा है, हाँ ठीक है। तो देखो क्लास डिक्ट यहाँ पर जो है प्रिंट होकर आ गई। तो क्लास डिक्ट प्रिंट होकर क्यों आई, क्योंकि ये एज अ डिक्शनरी ले रहा है। जब हम की वैल्यू पेयर्स पास करते हैं इस फंक्शन को और यहाँ पर डबल स्टार लगाते हैं तो फंक्शन के अंदर हमको नेम नाम की एक डिक्शनरी मिलती है जिसमें ये सारी वैल्यूज़ होती हैं, ठीक है। अभी के लिए आप इतना ध्यान रखो, और अगर ये समझ में नहीं आया आपकी दैट्स टोटली फाइन, बिकॉज मैं आप लोग को बताने वाला हूँ ये चीज़ डिक्शनरी वाले चैप्टर में, ठीक है। तो उस दिन हम लोग देखेंगे इसको, अभी के लिए आप इसको टाल सकते हो। अब आ जाओ वापस से मेरे इस एवरेज वाले फंक्शन में। अब होता क्या है ना कि मैं यहाँ पर जब फंक्शन को रन कर रहा हूँ तो मैं चाहूँगा कि फंक्शन एक वैल्यू को रिटर्न करे, instead of, instead of printing the average मैं चाहूँगा कि ये रिटर्न करे। तो मैं यहाँ पर रिटर्न लिख दूंगा और आप देखते जाओ जैसे ही मैं रिटर्न लिखूंगा यहाँ पर और मैं लिखूंगा यहाँ पर c is equal to this और प्रिंट c करूंगा तो मुझे यहाँ पर ये वैल्यू मिल जाएगी। तो बेसिकली क्या है कि ये जो एवरेज है ये कंप्यूट कर रहा है एवरेज सारे नंबर्स का और उसको स्टोर कर दे रहा है सी में। तो रिटर्न से क्या होता है, जो भी चीज़ आप रिटर्न करोगे वो स्टोर हो जाएगी यहाँ पर। तो जो कॉलिंग फंक्शन है वहाँ पर मिल जाएगी वो वैल्यू जो कि आप लोग को चाहिए। फाइनली आपको एवरेज से क्या चाहिए, आपको एवरेज से सिंपली वैल्यू चाहिए, ठीक है। तो अभी मैं इसको रन करूँ अगर तो आप लोग को देखने को मिलेगा कि इन नंबर्स का एवरेज सी में आ जाएगा। तो ये प्रिंट होकर आपको मिल गया 4.75। अगर मैं ये रिटर्न ना करूँ तो आप लोग को क्या मिलेगा, नन मिलेगा, ठीक है, नन टाइप मिलेगा, क्योंकि ये फंक्शन कुछ रिटर्न नहीं कर रहा है। तो देखो यहाँ पर नन मिला, लेकिन मैं रिटर्न करना चाहता हूँ ये वैल्यू। अगर मैं रिटर्न मान लो रिटर्न सेवन कर दूँ तो क्या मिलेगा मुझे, ऑब्वियसली सेवन मिलेगा, ठीक है। अगर हम दो रिटर्न स्टेटमेंट्स लगा देते हैं तो पहला वाला रिटर्न माना जाता है और दूसरा वाला रिटर्न या फिर जितने भी रिटर्न्स आपने उसके बाद लगाए फंक्शन में वो इग्नोर किए जाते हैं। जो भी रिटर्न पहले मिल गया इसको, अगर आप इफ एल्स के अंदर रिटर्न लगा रहे हैं तो जो भी रिटर्न पहले मिल गया वो वैल्यू फाइनल करके फ़ंक्शन वापस चला जाएगा। रिटर्न मतलब वापस चले जाओ इस वैल्यू को लेके। क्या मतलब है? सब लोग कमेंट में लिखो, रिटर्न का मतलब वापस चले जाओ उस वैल्यू को लेके। तो ये जो एवरेज फ़ंक्शन है ये सात वैल्यू को लेकर वापस चला जाएगा, सी को दे देगा और प्रिंट सी से हमें सात मिलेगा। But that's not what we want. हम चाहते हैं sum divided by len of numbers हमको मिले, इसीलिए यहाँ पर 4.75 हम चाहते हैं, तो 4.75 हमें देखने को मिल रहा है। ठीक है, आप लोग देख सकते हो यहाँ पर एवरेज 5671 हमने प्रिंट किया, 4.75 आ गया। तो return statement is used to return the value of the expression back to the calling function. Calling function इस केस में क्या है? एवरेज है। इसको वापस मिल जाती है वैल्यू। कौन सी वैल्यू? ये वैल्यू जो कि एवरेज फंक्शन ने कंप्यूट करके निकाली है, sum by len of numbers, जो कि 4.75 है। आई होप कि आप लोग को ये चीज़ समझ में आ गई। इसको पढ़ना आप लोग दोबारा से, और अगर आप लोग को थोड़ा सा मुश्किल लग रहा है दैट्स टोटली फाइन, क्योंकि हम लोग अभी टपल भी देखने वाले हैं, हम लोग अभी डिक्शनरी भी देखने वाले हैं। तो अगर ये वाला बिट समझ में नहीं भी आया ना, ये नहीं, ये नहीं यार, एक मिनट, ये डबल स्टार वाला स्टार वाला, दैट्स टोटली फाइन। यहाँ पर एक तरह से हमको जो हमारे आर्ग्यूमेंट्स हैं वो एक टपल के अंदर मिल जाते हैं, और यहाँ पर हमको जो हमारे की वैल्यू पेयर वाले आर्ग्यूमेंट्स हैं वो एक डिक्शनरी के अंदर मिल जाते हैं। अगर समझ में नहीं आया आपको दैट्स टोटली फाइन, क्योंकि हम टपल वाले चैप्टर में और डिक्शनरी वाले चैप्टर में इस चीज़ को रीआइटरेट करेंगे। ठीक है, सो अगर आप लोगों ने अभी तक एक्सेस नहीं करी है Python की Playlist तो इसको ज़रूर से एक्सेस कर लें। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.